नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, 14 दिसंबर को साल का अंतिम Surya Grahan लगने वाला है। ऐसे में इस Surya Grahan का सही समय सूतक काल आज की इस वीडियो में जानेंगे और भारत में दिखाई देगा या नहीं। गर्भवती महिलाएँ इस Surya Grahan के दौरान कौन सी सावधानी बरत सकती हैं, कौन सी कार्य को कर सकती हैं और किस प्रकार से जीवन में सुख समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। इस Surya Grahan का आपके जीवन में कौन सा महत्वपूर्ण इफेक्ट रह सकता है, आपको बताएँगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि Surya Grahan साल का अंतिम जो लगने वाला है वो 14 दिसंबर को लगेगा। ग्रहण काल में सूर्य आंशिक रूप से ढका हुआ रहेगा, इस कारण इसे खंडग्रास Surya Grahan भी माना जाएगा। करीब 5 घंटे के लिए लगने वाला यह Surya Grahan भारतीय समय अनुसार शाम सात बजकर चार मिनट से आरंभ होंगे, जो कि मध्यरात्रि बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। आपको बताना चाहेंगे कि भारत में यह दिखाई नहीं देने वाला। दरअसल सात बजकर चार मिनट पर यहाँ सूर्यास्त हो जाता है, जिसके कारण ये भारत में दिखाई नहीं देगा और इसमें सूतक काल भी नहीं लगने वाला। ग्रहण का असर भारत सहित प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, दक्षिण अफ्रीका जैसे महानगरों में भी दिखाई देने वाला है। ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि ग्रहण काल का सूर्य देखने में आंखों की रोशनी पर असर पड़ता है, इसलिए आप ग्रहण काल को नंगी आंखों से ना देखें। जब भी यह ग्रहण होती है तो गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। ऐसे में इस बार भी आपको विशेष सावधानी बरतने होंगे। नुकीली चीज़ों का आप इस्तेमाल ना करें, जितना ज़्यादा हो सके आपको इस समय सतर्क रहने की जरूरत होगी। सूतक काल लगते ही खाने पीने की मनाही होती है। वैसे तो गर्भ में पल रहे शिशु का इस इस पर असर होता है। कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य न करें। ग्रहण के वक्त आपको इस अवधि में घर से बाहर निकलने से बचने का प्रयास करने होंगे। धार्मिक दृष्टि के अनुसार इस समय नकारात्मक शक्तियां काफ़ी असरदायक हो जाती हैं, इसलिए इस समय जितना ज़्यादा हो सके धार्मिक कार्य को करने की प्रयास करें। भगवान जी के मंत्रों का उच्चारण करने की कोशिश करें। जितना ज़्यादा हो सके आपको थोड़ा सा धैर्य रखने की ज़रूरत होगी। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी मांगलिक कार्य में शामिल होने की कोशिश कर सकते हैं। आपको अलग-अलग क्षेत्रों से काफ़ी नई और काफ़ी खास जानकारी की प्राप्ति भी आसानी से हो सकते हैं। ग्रहण काल को भारत में आंशिक रूप से देखा जा सकता है, जो कि आपको जीवन में लाभ दिलवा सकता है और कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी कर सकता है। अगर आपको भी अपने शहर का जानना है कि आपके शहर में कब चंद्र ग्रहण या Surya Grahan लगने वाला है, तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपको सही जानकारी सही समय पर दी जाएंगी। आपका दिन शुभ हो, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।